नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत स्वागत है स्वागत करने के साथ ही मेरी हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है नए है तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजे आपका अपना चैनल ओनलाइन लेकर एडवाइस इसी प्रकार की जो कानूनी जानकारी है वो आप तक मिलती रहेगी आपको पहुँचती रहेगी कई लोगा ये डाउट होता है कि मीचोल डिवाउस में अपील नहीं होती है या अपील करनी है तो कब और कैसे कर सकते हैं इसी मुद्दे पे आज उमनों बात करेंगे मीचोल डिवाउस पहले मैं आपको बता दूं आखिर क्या होता है कैसे होता है मीचोल डिवाउस की कुछ essential terms and condition है पती-पत्नी दोनों का रजामंद, राजी होना, तेयार होना, दोनों की proper consent होना बहुत जरूरी है इसके साथ ही साथ, दोनों साथ में court में petition file करते हैं छे महीने का time लगता है अब उस time को कैसे खतम करना है, मैंने already आपको कुछ video में explain किया था आज पिलाल अब लोग बात कर रहे हैं appeal के बारे में तो mutual divorce, शादी के एक साल के बार, अगर separation है, तो एक साल के separation के बार file किया जा सकता है और कम से कम इसमें 6 महीने का समय आपको देना पड़ेगा, जो की cooling period होता है मतलब कई बार गुस्से में आकर कि आपने court में case file कर दिया गुस्से में तो आकर कर दिया, लेकिन अब अगर आपको तुरंत अगर court ने तलाग भी अलाओ कर दिया तो वो ठीक नहीं है, इस वज़र से cooling period का जो formula है, वो चलता है, 6 महीने आपको इंतजार करना पड़ता है चलिए बात करते हैं अपील के बारे में, अपील का मतलब यह है कि अगर मीचुली दोनों पती पत्नी को court ने तलाग दे दिया है तो क्या वो उसकी अपील कर सकते हैं, नहीं, नहीं कर सकते, अमोमन 99.9% cases में अपील नहीं होती है उसका रीजन है civil procedure court, जहाँ पर section 96, subsection 3 में limitation prescribed है और इसे बाट किया गया है जहाँ पर दोनों आपस में ही अगर तयार होकर समझोता करके कोई decree या judgment या order court से लेते हैं तो आप उसकी अपील नहीं कर सकते बाद में तो उसी बज़ा से इससे बाट किया गया है section 96, subsection 3 में लेकिन उसके बावजोत क्या होता है, कई matters में ऐसा होता है कि पती पत्नी वापस से settlement करना चाहते है तो ऐसा ही एक मामला आया था, हाई court, पंजाब और हर्याना के सामने जहां पर पती और पत्नी ने पहले तो court से आपसी सहमती तलाक ले लिया फैमिली court से तलाक ले लिया, लेकिन थोड़े टाइम के बाद, क्योंकि उनका एक बच्चा भी था उन्हें ऐसा दोनों को realize हुआ कि हमने गल्दी कर लिया और हम इस गल्दी को सुधारना चाहते हैं हाई court के सामने गए, हाई court ने उनकी petition allow कर दी अब ये तो contradictory हो गया, मैंने अभी आपसे कहा कि section 96, subsection 3 में civil procedure court prescribe करता है, bard of limitation, bard of suit, जहांपर appeal नहीं हो सकती वहाँ दोनों ने आपसी सहमती तलाक लिया था, उस condition पे अब यहाँ court ने क्यों कर लिया, court ने interest of justice को ध्यान रखते हुए कर लिया अगर आपको ये judgment चाहिए, तो निश्यत रोप से आपको मैं description box में mention कर दूँगा जहांपर court ने ये कहा कि उस condition पे जहांपर दोनों वापस से reinstate करना चाहते हैं, साथ रहना चाहते हैं तो 1986 के judgment का reference लेकर के पंजाब और हर्याना court ने appeal allow कर ली और दोनों की जो mutual divorce के decree और judgment था, उसे set aside कर दिया, खतम कर दिया आपको ये जानकारी कैसी लगी जरूर आप मुझे comment box पे बताईएगा, इसके साथ ही साथ नए हैं तो subscribe कर लीजे आपका अपना channel अगर आपकी personal problem के लिए मुझे बात करना चाहते हैं, तो whatsapp number mention इसके साथ ही साथ, इस video के description में link है जहां से आप आपकी personal problem के लिए बात करने हैं, ये तो मुझे आवेदन या request mention कर सकते हैं आप सभी कामेशा की तरह कीमती और मायदपून समय देने के लिए बहुत धन्यवाद